हाई फ्रेंद्स विल्कम टू फ्रीट्राइक आज हमें इस वीडियो में एक्सपैज वेहिकल को कयसा आक में रिचर्च करना करकि दिखेजा Fleet Track आपको open करे तो आपको add new device, renew expired vehicle support करकी 3 option दिखाई देगा New device को activate करना है तो आपको first option को select कर लो expired vehicles को renewal करना है तो second option नई आपको support team के पास बात करना है तो third option पर click करना तबी आपको एक WhatsApp पेज open होएगा उसमें जाकर आपको risk था तो उसमें clear कर ले जा अभी मैं expired vehicles को renewal करना चाती हूँ, तो मैं first option पे click करती हूँ मैं payment करके एक page open होएगा उसमें मेरा account का expired vehicles show होएगा अभी मेरा account में TN36AV0033 करके vehicle expired हो चुका है तो मुझे इसको renewal करना चाहिए renewal करने के लिए first गाड़ी का number पर click करना तबी my payment करके एक page open होएगा उसमें expired हुया रहेगा ना उसका vehicle number को उसका expired date के शाथ में show करेगा इसके नीचे मुझे 1 year, 2 year, 3 year, 5 year करके renewal pack दिखाई देरा उसका charges में उसमें लिखा है इसमें मुझे 1 year pack ओके है सो मैं इसको select कर ले select करने के बाद pay 1800 option पर click करना पड़ेगा click करने के बाद app का link razor pay का link के साथ में generate होकर payment option को list out करेगा मैं google पे, phone पे, paytm करके sub option भी दिखाई देगा मेरे पास gp है सो मैंने उसको select कर ले gp को select करने के बाद में मुझे gp account में direct login हुएगा login होने के बाद security code दालकर open कर लो पेइंग मेरे कटार करके मैंने select करे थी ना वो amount यहां पर दिखाई दे रहा मैं उसको confirm करके proceed to pay option select कर दी हूँ proceed to pay select करने के बाद मेरा transaction code भी हां पर enter हो चुका है अभी मेरा payment close हो यहां अभी अप्डेट हो गया अभी अप्डेट हो गया मेरा vehicle भी live में आ गया अभी यह vehicle पे active vehicle में add हो जाएगा मैंने इसका live status भी check कर ले जा अभ्डेट है